नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
ओमिक्रोन को लेकर झारखंड में भी नाइट कर्फ्यू लगाने की तैयारी। स्वास्थ्य विभाग ने ओमिक्रोन को लेकर एक बार फिर सभी उपायुक्तों को सचेत किया है। बता दें, राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान झारखंड के अभियान निदेशक रमेश घोलप ने बुधवार को सभी उपायुक्तों को पत्र भेजकर इससे बचाव और निपटने को लेकर तमाम तैयारियां दुरुस्त रखने को कहा है। उन्होंने केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण द्वारा 21 दिसंबर को दिए गए दिशा निर्देशों को भी अपने पत्र के साथ संलग्न करते हुए उसका सख्ती से अनुपालन कराने को कहा है। बता दें, केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने राज्य सरकार को पत्र लिखकर ओमिक्रोन के बढ़ते प्रसार को रोकने के लिए सख्त रणनीति उपाय करने को कहा। इसमें रात का कर्फ्यू लगाना, एक जगह ज़्यादा लोगों को एकत्र होने से रोकना, शादी विवाह और अंतिम संस्कार आदि में शामिल होने वाले की संख्या सीमित करना शामिल है। बढ़ती सर्दी को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग ने जनहित में आमजन से बचाव के लिए जरूरी सुझाव दिए हैं। बता दें, शीतलहर में दीर्घकालीन बीमारियों जैसे डायबिटीज, हाई ब्लड प्रेशर, श्वास संबंधी बीमारी वाले मरीज, बुजुर्ग जिनकी आयु चौंसठ साल से अधिक है, पाँच साल से कम आयु के बच्चे और गर्भवती महिलाओं को विशेष देखभाल की जरूरत होती है। इस संबंध में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अभियान निदेशक ने जिले के डीसी और सिविल सर्जन को पत्र लिखा है। इसमें कहा गया है कि पूरे देश में शीतलहर चल रही है। इसे देखते हुए झारखंड में भी ठंड तेजी से बढ़ गई। इससे लोगों को सतर्क रहने की जरूरत है। वहीं ठंड के कारण होने वाली बीमारी, इससे बचाव और रोकथाम के लिए प्रचार प्रसार करने के साथ लोगों को इसके प्रति जागरूक करने को कहा गया है। तिहत्तर प्रतिशत आरक्षण देने पर हेमंत सरकार जल्द लेगी फैसला। झारखंड विधानसभा का शीतकालीन सत्र अनिश्चित काल के लिए स्थगित हो गई है। बता दें, बुधवार को राज्य सरकार ने कई मुद्दे पर अपना जवाब रखे। इसके तहत सरकार राज्य में आरक्षण की सीमा बढ़ाने पर विचार कर रही है। इसे 50 प्रतिशत से बढ़ाकर तिहत्तर प्रतिशत किए जाने की मांग पर सरकार जल्द फैसला लेगी। इसके लिए एक उप समिति का भी गठन होगा। बता दें कि राज्य में एसटी, एससी सहित पिछड़े वर्ग को कुल तिहत्तर प्रतिशत आरक्षण देने की मांग देने का प्रस्ताव राज्य सरकार के पास विचाराधीन है। झारखंड में अभी नहीं होंगे Panchayat chunav. झारखंड में पंचायत चुनाव की संभावना फिलहाल नहीं दिख रही है। बता दें, विधानसभा में लंबोदर महतो के सवाल पर सरकार का जवाब कुछ ऐसा ही था। आजसू पार्टी के विधायक ने सवाल पूछा था कि क्या राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा दिए गए प्रस्ताव के अनुसार राज्य सरकार यथाशीघ्र चुनाव कराना चाहती है।
बता दें, उत्तर में सरकार ने अस्वीकारात्मक जवाब दिया है। सरकार ने कहा है कि राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाव को लेकर जिस कार्यक्रम का प्रस्ताव दिया था, उसे सरकार ने कोविड के खतरों को देखते हुए अनुमोदित नहीं किया। राज्य निर्वाचन आयोग ने 29 नवंबर को सरकार को भेजे गए पत्र में बताया था कि सभी जिलों में चुनाव की तैयारियां कर ली गई है। सरकार ने इसके साथ ही अपने जवाब में जोड़ा है कि मतदाता सूची पुनरीक्षण का कार्य चल रहा है। मतदाता सूची का प्रकाशन 5 जनवरी 22 को कर लिया जाएगा। जिलों में 10 फरवरी 22 तक मतदाता सूची का प्रकाशन हो जाएगा। लातेहार में पुलिस और उग्रवादियों के बीच मुठभेड़। लातेहार जिले के चंदवा थाना क्षेत्र अंतर्गत उग्रवादी प्रभावित गांव मांडर टोला में बुधवार की शाम पुलिस और जेजेएमपी उग्रवादियों के बीच भीषण मुठभेड़ हो गई। दोनों तरफ से करीब 150 राउंड फायरिंग की बात कही जा रही है। हालांकि किसी के मारे जाने की सूचना नहीं है। जानकारी के अनुसार पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि इलाके में उग्रवादियों का दस्ता घूम रहा है। सूचना के बाद छापेमारी में निकली पुलिस टीम एरुद कीता से गुजर रही थी। इसी दौरान जेजेएमपी उग्रवादी संगठन से सामना हो गया। दोनों के बीच करीब 150 राउंड की फायरिंग भी हुई। चतरा और हजारीबाग में 10 एकड़ में हो रही अफीम की खेती नष्ट। चतरा तथा हजारीबाग जिला के सीमावर्ती क्षेत्र के वन भूमि में मौत के सौदागरों के द्वारा की गई अफीम तथा गांजा की खेती के विरुद्ध दोनों जिला की पुलिस ने बुधवार को संयुक्त अभियान चलाया। बता दें, चतरा तथा हजारीबाग जिला की पुलिस का यह अभियान चौपारण थाना क्षेत्र के करगा वन क्षेत्र में चलाया गया। अभियान के तहत करीब 10 एकड़ वन भूमि में लगाए गए अफीम व गांजा की खेती को नष्ट कर दिया गया। इस इलाके में करीब 25 एकड़ भूभाग में अफीम व गांजा की खेती अभी लगी हुई है। वैज्ञानिक सहायकों की होगी बहाली। राज्य सरकार के गृह विभाग के अधीन कार्यरत राज्य विधि विज्ञान प्रयोगशाला में 60 वैज्ञानिक सहायकों की नियुक्ति के लिए नए सिरे से प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बता दें, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग JSSC ने इन पदों पर नियुक्ति के लिए दोबारा विज्ञापन जारी कर दिया है। पूर्व में भी इस पदों पर नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी किया गया था, लेकिन नियुक्ति नियमावली में कुछ त्रुटि होने के कारण इसे रद्द कर दिया गया था। झारखंड हाई कोर्ट के आदेश पर इन पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू की गई है। नवासी मॉडल स्कूलों में बहाल होंगे लिपिक और आदेशपाल। राज्य के नवासी मॉडल स्कूलों में एक एक आदेशपाल और लिपिक की नियुक्ति होगी। इन स्कूलों में बाह्य स्रोत से लिपिक और आदेशपाल रखने के लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को निर्देश दिए हैं। बता दें, माध्यमिक शिक्षा निदेशक हर्ष मंगला ने निर्देश दिया है कि मॉडल स्कूलों में एक एक आदेशपाल, जिन मॉडल स्कूलों में छात्रों की संख्या सौ से अधिक है, उन स्कूलों में एक एक लिपिक की सेवा बाह्य स्रोत से रखा जाए, जिसके लिए एजेंसी का चयन झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद द्वारा किया गया।
दो बरस में बेरोजगारों की संख्या छह गुना बढ़ी। झारखंड में पिछले दो वर्षों में बेरोजगारों की संख्या में लगभग छह गुना वृद्धि दर्ज की गई है और इस वर्ष जून तक सभी 24 जिलों के 43 रोजगार कार्यालयों में कुल छः लाख पैंतालीस हज़ार आठ सौ चौवालीस बेरोजगार पंजीकृत थे, जिनमें से राज्य सरकार अब तक किसी को भी रोजगार नहीं दे सकी और उन्हें फिलहाल किसी तरह का बेरोजगारी भत्ता भी नहीं मिल रहा। बता दें, झारखंड विधानसभा में बुधवार को बोकारो से भाजपा विधायक बिरंची नारायण द्वारा राज्य में बेरोजगारों की संख्या, उन्हें पिछले दो वर्षों में दिए गए रोजगार अथवा बेरोजगारी भत्ता के संबंध में पूछे गए लिखित प्रश्न के जवाब में राज्य सरकार ने यह जानकारी दी है। झारखंड में कोरोना के 26 नए केस मिले हैं, जबकि 15 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ तिहत्तर है। भारत में तिरसठ सौ सत्रह नए केस मिले हैं, जबकि छः हज़ार नौ सौ छः मरीज स्वस्थ हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सतहत्तर हज़ार सात सौ इकतालीस है। CBSE board tenth twelfth term one परीक्षा रिजल्ट को लेकर बड़ी खबर। सीबीएसई टर्म वन परीक्षा परिणाम को लेकर बड़ी खबर है। बता दें, बोर्ड टर्म वन का परीक्षा परिणाम जल्द घोषित करेगा। संभावना जताई जा रही है कि दसवीं और बारहवीं परीक्षा के नतीजे जनवरी में जारी हो सकते हैं। दरअसल केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की ओर से आयोजित होने वाली टर्म वन की परीक्षा के तहत दसवीं कक्षा की मेजर और माइनर विषयों की परीक्षाएं 11 दिसंबर को ही समाप्त हो चुकी। हालांकि फिलहाल बारहवीं कक्षा की वोकेशनल विषयों के लिए एग्जाम बाकी है। यह परीक्षाएं उनतीस दिसंबर को खत्म हो जाएगी। इसी बीच बोर्ड ने आंतरिक परीक्षा का डेटा कलेक्शन करना शुरू कर दिया है। इसलिए मीडिया रिपोर्ट में यह उम्मीद जताई जा रही है कि दसवीं और बारहवीं के नतीजे जनवरी में घोषित होने की उम्मीद है। ब्लैक फंगस से संक्रमित जमशेदपुर की महिला की रिम्स में मौत। ब्लैक फंगस से संक्रमित जमशेदपुर की एक महिला की मौत रिम्स में हो गई। बता दें, इक्कीस दिसंबर की सुबह जमशेदपुर से गंभीर स्थिति में महिला को रिम्स में इलाज के लिए भर्ती कराया गया था, जहां तबीयत बिगड़ने के बाद उसकी मौत हो गई। जमशेदपुर से ब्लैक फंगस से पीड़ित महिला के बारे में बताया गया कि रिम्स आने पर उसे डेंगू वार्ड में भर्ती कराया गया था, लेकिन तबीयत बिगड़ने पर उसे न्यू ट्रामा सेंटर में शिफ्ट किया गया। डॉक्टर्स लगातार उस पर नज़र बनाए थे, लेकिन वो बच नहीं पाई। धनबाद की एयर शूटर कोनिका मौत मामले में होगी जांच, मुख्यमंत्री। झारखंड विधानसभा स्थित मुख्यमंत्री कक्ष में सीएम हेमंत सोरेन से धनबाद की निशानेबाज खिलाड़ी कोनिका लायक मौत मामले में परिजनों ने मुलाकात किया। इस दौरान सीएम ने मिलकर जहां न्याय की गुहार लगाई, वहीं कोनिका की मौत को एक बड़ी साजिश करार दिया। सीएम श्री सोरेन ने पीड़ित परिवार को हर संभव सहयोग का आश्वासन दिया। बता दें कि पिछले दिनों बंगाल के हावड़ा में धनबाद की राष्ट्रीय निशानेबाज कोनिका लायक का शव पाया गया था।
मनुवादी सोच वाले लूट खसोट कर झारखंड से हो जाएंगे गायब, मुख्यमंत्री। विधानसभा के शीतकालीन सत्र के समापन के मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बगैर नाम लिए विपक्ष पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि मनुवादी सोच वालों ने झारखंड को बर्बाद किया है। केंद्र के उपक्रम चूहों की तरह राज्य की जमीन को खोखला कर रहे हैं। खनन क्षेत्र के नब्बे फीसद लोग बीमारी से ग्रसित हैं। राज्य रॉयल्टी दे रहा है, लेकिन मनुवादी सोच वाले लूट खसोट कर गायब हो जाएंगे। महिला से गैंग रेप मामले में अदालत ने पति समेत तीन को सुनाई बीस बीस साल की सजा। झारखंड के पलामू जिले में मेदिनीनगर की एक विशेष अदालत ने गैंग रेप के जुर्म में तीन दोषियों को बीस बीस वर्ष की कठोर कारावास सुनाई। साथ ही इसमें सहभागी रही एक महिला को भी दस वर्ष की सजा सुनाई गई। बता दें, बुधवार को पलामू जिला एवं सत्र न्यायाधीश के पी एन पांडे की अदालत ने यह निर्णय दिया। फैसले का विवरण देते हुए वरिष्ठ वकील सुधा पांडे ने बताया कि न्यायालय ने तीनों दोषियों को कारावास के अतिरिक्त उन पर बीस बीस हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया है। रामगढ़ में चल रहे अल्ट्रासाउंड की होगी नियमित जांच। रामगढ़ उपायुक्त माधवी मिश्रा ने समाहरणालय सभागार में पीसी एंड पीएनडीटी एक्ट के तहत मंगलवार को बैठक की। बैठक में उपायुक्त ने civil surgeon doctor Prabhat Kumar से जिले के अलग अलग प्रखंडों में संचालित अल्ट्रासाउंड केंद्रों की जानकारी ली। इस दौरान उन्होंने अल्ट्रासाउंड केंद्रों के संचालन के लिए सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देश की जानकारी लेते हुए सिविल सर्जन को नियमित रूप से जिले के अलग अलग प्रखंडों में चल रहे अल्ट्रासाउंड केंद्रों की औचक रूप से जांच करने, अवैध रूप से संचालित किए जा रहे अल्ट्रासाउंड केंद्रों को सील करने तथा नियमों का अनुपालन नहीं कर रहे अल्ट्रासाउंड केंद्र पर कड़ी कार्रवाई करने का निर्देश दिया। हजारीबाग होमगार्ड भर्ती में धांधली। हजारीबाग जिले में लंबे अंतराल के बाद बारह सौ अड़सठ पदों के लिए हो रहे होमगार्डों की बहाली में बड़े पैमाने पर धांधली की गई थी। उपायुक्त के निर्देश के आलोक में पारदर्शिता बरतने के उद्देश्य से प्रत्येक संध्या रिजल्ट का प्रकाशन होना था और जिला प्रशासन अपने वेबसाइट पर इसे प्रकाशित भी करती थी, परंतु इसी सूची में बड़े पैमाने पर अंतिम समय में संबंधित पदाधिकारियों द्वारा फेरबदल किए गए और निम्न नंबर वाले पास और उच्चतम योग्यता वाले फेल हो गए। बता दें, औपबंधिक सूची जारी होने पर अभ्यर्थी से आपत्ति मांगा गया था। ऐसे में अनियमित को लेकर उपायुक्त कार्यालय को इक्यासी आवेदन प्राप्त हुआ। जांच में सभी आवेदन सही पाए गए और भारी पैमाने पर धांधली की पोल खुल गई।
गढ़वा जिला के जोबरैया में अलाव सेकने के दौरान एक ही परिवार के नौ लोग घायल। गढ़वा थाना क्षेत्र के जोबरैया गांव के मुस्लिम टोला में अलाव सेकने के दौरान अचानक विस्फोट से पूरा गांव दहल गया। बता दें, इस घटना में एक ही परिवार के नौ लोग घायल हो गए, जिसमें किसी के पैर तो किसी के हाथ और किसी के सर में चोट आई है। बता दें, घायलों में गढ़वा थाना क्षेत्र के जोबरैया गांव के मुस्लिम टोला के निवासी शामिल हैं। सभी का इलाज सदर अस्पताल में चल रहा है। झारखंड को डायन कुप्रथा मुक्त बनाना गरिमा परियोजना का उद्देश्य। Jharkhand state livelihood promotion society द्वारा आयोजित डायन कुप्रथा मुक्त झारखंड के निर्माण के लिए आयोजित कार्यशाला के दूसरे दिन कई तकनीकी सेशन का आयोजन हुआ। बता दें, विभिन्न विभागों के समन्वय, शिक्षा एवं जागरूकता की जरूरत एवं साझा रणनीति को केंद्र में रखकर विभिन्न विशेषज्ञों ने अपनी बातें रखी। कार्यशाला के दूसरे दिन मुख्य अतिथि के रूप में शिक्षाविद डॉक्टर सुनीता राय ने कार्यशाला की अध्यक्षता की। सीपीआईएम ने हेमंत सोरेन पर बोला हमला। सीपीआईएम ने झारखंड सरकार पर गंभीर आरोप लगाया है। बता दें, माकपा के राज्य सचिव प्रकाश विप्लव ने बुड्डू के एक रैली को संबोधित करते हुए कहा कि हेमंत सरकार जनमुद्दों को हल करने के लिए गंभीर नहीं है और रघुवर सरकार की तरह जन विरोधी लैंड पूल एवं भूमि बैंक नीति जैसे कानूनों को लागू कर जमीन लूटने पर आमादा है। सरकारी कार्यालयों में लूट खसोट और कमीशन खोरी व्याप्त है और अधिकारी मनमानी कर रहे हैं। झारखंड के सरकारी विभागों ने उनहत्तर हजार सात सौ दो करोड़ रुपए खर्च कर नहीं दिया हिसाब। राज्य का वित्तीय प्रबंधन तय मानकों के अनुकूल नहीं रहा। सरकार राजस्व के मोर्चे पर वित्तीय अनुशासन कायम नहीं रख सकी। इसका परिणाम वित्तीय अनियमितता और बढ़ते कर्ज के रूप में सामने आया है। बता दें, करीब उनहत्तर हजार करोड़ के खर्च का उपयोगिता प्रमाण पत्र तक विभागों ने जमा नहीं किया। भारत के नियंत्रक महालेखाकार ने 31 मार्च 2020 को समाप्त हुए वित्तीय वर्ष के राज्य वित्त लेखा परीक्षा की अपनी रिपोर्ट में तमाम वित्तीय समितियों को उजागर किया है। हॉकी ओलंपियन का गांव बनेगा आदर्श ग्राम। सिमडेगा उपायुक्त सुशांत गौरव सोमवार को ओलंपियन सलीमा टेटे के गांव बड़की छापर में चल रहे विकास कार्यों का जायजा लिया। उपायुक्त ने हॉकी चार्ट ग्राउंड के निर्माण कार्य में शिथिलता देख नाराजगी व्यक्त की। उन्होंने जिले के प्रखंडों में चल रहा ग्राउंड निर्माण का अद्यतन प्रतिवेदन की प्रति समर्पित करने की बात कही। साथ ही संवेदक के साथ बैठक कर अंतिम चेतावनी देते हुए निर्माण जल्द पूरा करने का निर्देश दिया।
राज्य स्तरीय रबी कार्यशाला आज झारखंड कृषि निदेशालय की ओर से गुरुवार को दिन के 10 बजे से मोराबादी स्थित रामकृष्ण मिशन आश्रम सभागार में राज्य स्तरीय रबी कार्यशाला का आयोजन किया जाएगा। कार्यशाला में कृषि मंत्री बादल, कृषि निदेशक समेत अन्य शामिल होंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। Thank you.